उन्नीस का चुनाव आप लोगों ने लड़ा, जो स्लोगन आपने दिया, सीधा प्रधानमंत्री पर हमला किया, चौकीदार है, चोर है, जो बातें आप लोगों ने कही। इस बार डरो मत। अब ये जनता कह रही है हम डरे ही नहीं है। अब ये Rahul Gandhi की स्ट्रैटेजी बनाता कौन है? Congress पार्टी अगर देश में सबको कह रही है आप डरे हुए हैं, ये बच्चे आपसे प्रश्न कर रहे हैं कि हम तो डरे नहीं हैं, आप किसकी बात कर रहे हो? क्या आप लोगों की पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी की अंडरस्टैंडिंग ही मिसलीडिंग है? धूल चेहरे पे थी, आईना पोंछते रहे।
देखिए, मुझे लगता है जो तमाम चीजें अभी फैक्ट सामने रखे गए, उसके बाद भी ये जो आप वाक्य इस्तेमाल कर रहे हैं वो वाक्य बिल्कुल सटीक नहीं बैठता है। हम किसी व्यापारी के खिलाफ नहीं, चाहे वो अडानी हो चाहे अंबानी हो, हम व्यापारी को नाजायज फायदा देने के खिलाफ हैं।
हम्म।
प्रधानमंत्री टेबल पर बैठकर अगर ऑर्डर दिलवाएं और व्यापारिक समझौते करवाएं, हम उसके खिलाफ हैं। जब व्यापारी प्रधानमंत्री से गलबैयां करे और हाथ में हाथ डाल के बात करे, हम उसके खिलाफ हैं। अडानी को हो, रिलायंस हो, अंबानी हो, सबको स्वतंत्रता है। लेकिन 2014 में जो व्यक्ति 650वें नंबर पर था, आज वो दूसरे नंबर पर पहुंच गया। सारी की सारी हवा से लेकर, सड़क से लेकर, एयरपोर्ट से लेकर, रेल से लेकर, एफसीआई के गोडाउन से लेकर एक ही व्यक्ति को दे दिए गए। हम इस बात के खिलाफ हैं। तमाम ऐसे नियम बनाए जाएं कि फायदा एक ही कंपनी को हो, एक ही व्यक्ति को हो, हम उस चीज के खिलाफ हैं। भाई ने कहा कि 20,000 करोड़ का एक्सपोर्ट हो गया और तमाम चीजें हो गई। लगभग 9 वर्ष हो गए, 6 महीनों को छोड़कर बैलेंस ऑफ पेमेंट एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का नेगेटिव है। कहीं तो दिखाई देगी वो चीज। देश की पर कैपिटा इनकम गिरेगी, भुखमरी के इंडेक्स में हम गिरेंगे, बेरोजगारी बढ़ेगी, महंगाई बढ़ेगी, डॉलर की तुलना में रुपया गिरेगा। तो सरकार कर क्या रही है फिर? सोचने की बात यह है। आपने कहा कि साहब एक्सक्लूसिव राइट्स दे दिए गए। एक एक्सक्लूसिव राइट्स जो हमने दिया हो आपने कैंसिल किया, उसका नाम बताइए।
अरे भैया 77 में दिया था, हम अट्ठानबे में आए,
जो आपने, अरे भाई 77 छोड़ दीजिए ना, 10 साल तो हमारी सरकार रही ना, 10 साल हमारी सरकार रही ना, हमने अडानी अंबानी को बड़ा बना, एक मिनट सुनिए ना भाई, हमने अडानी अंबानी को बड़ा बना दिया, आपने कौन सा कॉन्ट्रैक्ट उनका कैंसिल किया, उसका नाम बता के जाइएगा।
तब तक तो हो चुका था, अब तो खत्म ही हो गया वो मामला।
वापस आते हैं, हम किसी व्यापारी के खिलाफ नहीं है, हम किसी दल के खिलाफ।
मतलब दोनों के पसंदीदा रहे दोनों। हाँ सही कहा ना मैंने?
देखिए, हमारे समय पे वो व्यक्ति 650वें नंबर पर था और आज वो सेकंड, एक मिनट, अरे मैम एक मिनट, सेकंड, सेकंड नंबर पे।
हाँ, मतलब आप जितना बढ़ा सके बढ़ाए, इन्होंने ऊपर ही पहुंचा दिया। हम लोग सब देख रहे हैं ऐसे।
चलिए अच्छी बात है ना, बहुत अच्छी बात है, कोई व्यक्ति ऊपर पहुंच रहा है, लेकिन जिस तरह से मैं ऊपर, मैं, मैं बता रहा हूं ना, ऊपर पहुंचना किसी का गलत नहीं है, गलत यह है कि बाकी सबको खत्म कर दिया जाए, गलत यह है कि एमएसएमई को, छोटे उद्योगों को खत्म कर दिया जाए, गलत यह है।
और लीजिए, इधर भी बैटिंग करते हैं, उधर भी दौड़ के बैटिंग करने लगते हैं। हाँ,
और उस चीज को देश की जनता अब समझ रही है। हम केवल यह कहना चाहते हैं कि अगर आपको वास्तव में देश से लगाव है, अर्थव्यवस्था से लगाव है, तो आप सबको प्लेन लेवल फील्ड दीजिए खेलने का और सब आगे बढ़े। एफडीआई भी बहुत आ गया, सब कुछ आ गया, लेकिन उसके बावजूद नोटबंदी और जीएसटी के गलत इंप्लीमेंटेशन ने जिस तरह से देश की कमर तोड़ी वो पूरे देश ने देखा है।